Twelfth October, happy birthday Mithun Manhas. So this video is all about the birthday boy Mithun Manhas. So comment में ज़रूर बताइएगा कि आप लोग इस क्रिकेटर को जानते हो या नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हो, आज ही के दिन उन्नीस सौ नवासी में इनका जन्म हुआ था। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो, उन्नीस सौ संतानवे से लेकर 2017 तक इसने क्रिकेट खेला और ऑलमोस्ट पंद्रह हज़ार रन, पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा रन इन्होंने बनाया तीनों फॉर्मेट मिला के डोमेस्टिक क्रिकेट में। और किसी भी क्रिकेटर के लिए 20 साल लगातार क्रिकेट खेलना एक बहुत ही बड़ा अचीवमेंट होता है और साथ ही साथ पंद्रह हज़ार रन बनाना, अगर आप बैट्समैन हो तो आप समझ सकते हो कि ये कितना बड़ा अचीवमेंट है। पंद्रह हज़ार रन बनाना एक बहुत ही बड़ा बात होता है, बहुत ही बड़ा बात। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो, Mithun Manhas ने छः साल IPL भी खेला है 2008 से लेकर 2014 तक, और चैंपियंस लीग भी इसने खेला है, आप देख सकते हो चैंपियंस लीग टी ट्वेंटी जो होता है। तो Mithun Manhas ने तीन टीम से IPL खेला है, Delhi Daredevils, Pune Warrior India और चेन्नई सुपर किंग्स। हालांकि IPL में Mithun Manhas का परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं रहा। पचपन मैचेस में इन्होंने सिर्फ 514 रन बनाया, जिसमें इसका हाईएस्ट स्कोर 42 रन था। वैसे मौका भी उतना नहीं मिलता था बैटिंग करने का, ज़्यादातर डाउन द ऑर्डर बैटिंग मिलता था, तो ओवर्स होते नहीं थे रन बनाने के लिए, इसलिए उतना खास परफॉर्मेंस हुआ नहीं इनका IPL में। बाकी ये काफ़ी अच्छे प्लेयर थे, जब जब मौका मिला इन्होंने अपना बेस्ट देने का कोशिश किया और ये काफ़ी अच्छे प्लेयर है और काफ़ी इंस्पायरिंग प्लेयर है, काफ़ी इंस्पिरेशन मिलता है इनसे। हालांकि 20 साल क्रिकेट खेलने के बाद 15,000 से भी ज़्यादा रन बनाने के बाद भी भारतीय टीम में कभी मौका नहीं मिला Mithun Manhas को, क्योंकि आप लोग को पता है इंडियन टीम में जगह बनाना कितना मुश्किल होता है और कितना कंपटीशन होता है। बट ये काफ़ी अच्छे प्लेयर थे अपने जनरेशन के, काफ़ी टॉप क्लास बैट्समैन थे। ऐसे बहुत सारे क्रिकेटर है जिसने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है अभी तक डोमेस्टिक क्रिकेट में, बट अभी तक भारतीय टीम में मौका नहीं मिला है। उनमें से एक है Mithun Manhas. तो काफ़ी ज़्यादा कंसिस्टेंट थे अपने करियर में, बट मौका नहीं मिला भारतीय टीम में। But he never gave up, he always tried his best. और जितना भी क्रिकेट इन्होंने खेला काफ़ी बड़ा बात है, IPL खेलना इतना साल तक, इतना साल तक रणजी ट्रॉफी खेलना, तो ये काफ़ी बड़े प्लेयर है इंडियन डोमेस्टिक क्रिकेट के, Mithun Manhas. तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो, मेरा दो फ़ोटो ये Mithun Manhas के साथ, तो एक जो है वो पवेलियन का है और एक जो है ग्राउंड का है। तो दो बार मैंने इनसे मिला है और मैंने Mithun Manhas को बॉल डाला है। काफ़ी चैलेंजिंग लगा था इनको बॉल डालने के बाद, काफ़ी स्ट्रांगली करेक्ट प्लेयर है, तो बहुत ही ज़्यादा कुछ सीखने को मिला था Mithun Manhas को बॉल डालने के बाद। और जब फर्स्ट टाइम मैं इनसे मिला था तो इन्होंने मुझे पवेलियन में बुलाया था। पवेलियन में बुला के मैंने इनसे बातें की, इन्होंने कहा आओ, उस टाइम लंच चल रहा था तो कहा आओ छोटू कुछ खाओ। तो मेरे लिए वो सब बहुत ही बड़ा चीज़ था कि एक IPL लेवल का प्लेयर मुझसे इतना अच्छी तरीके से बात कर रहा है, मतलब he was like so polite with all the juniors over there. तो इससे ही पता चलता है कि एक अच्छे क्रिकेटर के साथ साथ ये एक अच्छा इंसान भी है।
तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिला था मुझे Mithun Manhas से मिलने के बाद, टाइम स्पेंड करने के बाद, तो काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था वो। तो मैं लकी फील करता हूँ कि मैं इतने बड़े बड़े प्लेयर्स के साथ मिल चुका हूँ, टाइम स्पेंड कर चुका हूँ, साथ में खेल चुका हूँ, उनको बॉलिंग कर चुका हूँ। सो अब Mithun Manhas एक क्रिकेट के कोच बन चुके हैं and I wish him a great career ahead in coaching also. So once again happy birthday to Mithun Manhas, God bless him. So ऐसे ही क्रिकेट से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए। Keep supporting me guys, thank you so much.